अग्यां आप अग्यां विजन पर आपका आपका स्वागत करता हूं वैं संधित कि तो देखो भी अपने आज का टॉपिक बढ़ेंगे उसका नाम है कि लाइस्टोक का क्या योगदार है यानि अपने जो एनिमल पाल रहे हैं या फिर लाइस्टोक प्रडक्शन जो कर रहे ह जाटर होएे है ठीक है और और रुसरी बात कतना प्रडक्शन हो रहे है कितने सेंस देखंग अबन जैसे लाइफक प्रतोंक सेंस की बात करें तो कितनी पॉपुलेशन नंहीं है न मिमंस की किस की और इंप्हा से इंशांस कंवाड़ Deathким जो एनिमल सेंसbers स्दोख ग通े आरी पांच वर्स के अंदर आले में होती है हर पांच वर्स ने फाइव यर गैप रहता है जैसे 2012 के बाद 2017 के अंदर के आई थी और तो अगर अपने देखें की टोटल जो पॉपूलेशन है कि टोटल जो एनिमल पॉपूलेशन है वह इंडिया की है तीन सो सुरी एंटिस पॉइंट पांच मिलिया ठीक है और टोटल एनिमल पॉपूलेशन में इंडिया की रेंग की बात करें तो कौन से है फस्ट राइट के इंडिया की इंडिया की इंडिया की इंडिया का है फस्ट रेंग है टोटल एनिमल पॉपूलेशन में अब बात करते हैं कि तोटल जो लाइफ स्टोख है यह लाइफ स्टोख है जो इंडिया न जीडीपी है उसमें इसका योगदन है लिए और मैंट वन वन परसंट कंट्रिविशन के तना है इंडिया की जे में आपने कंट्रीबिशन देखें का कंट्रीबिशन इन कि एग्रीकल्चर जीडीप एग्रीकल्चर जीडीपी में अगर लाइं स्टों का कंट्रीबिशन देखें तो वह है 50.6 तोटल डीडीडीप है इंडिया के उसमें कितना गांट्रीबूशन है 4.11 और अगर अपने कांट्रीबूशन करें अगरीकल जाए डीडीपी के अंदर तलाइश्टोक का कितना पुच्छी पॉइंट है अब देखें कि अब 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 अनिमल्स की बात कर था ना इंडिया के तो पिछली जंसें कितना इंक्रीमेंट हिए सब्कराइब एगल ओड़ा में कितना इंक्रीमेंट हुआ उसके बाद 2017 में इसके और इसके बैस में दोनों में डिफरेंस कितना है यानि जब यह जनिनोना थी उसे परसंट बढ़ी है 4.6 परसंट टोटल पोपोलिशन इंक्रीज होई है इंडिया की अब अगर बात करें इसमें काव की काव पोपोलिशन की तो इंडिया के अंदर टोटल जो काव पोपोलिशन है वो कितनी है 192.4 मिलियन इंडिया की और जिसमें इंडिया की रेंक काव पोपोलिशन में काव सी रेंक है तो सेगें ठीक है अगर बात करें इंडिया की तो फैलो पोपोलिशन कितनी इंडिया के अंदर 109.8 मिलियन और अगर अपने इंडिया की बात करें इंडिया की रेंक काव इस एक अंदर फेस्ट रेंग रखना किसके अंदर नहीं पॉपाइलो पोपोलिशन के अंदर अब बात करेंगी शीप की सब्राइब कि दिसी पोपुलेतन के दाव सेम्टी हो 4026 मिलियन और इंडिया के अगर रैंक की बात त्सके अंदर कोन सी रहतें कि थार्ड रैंक फिर गॉठ है तो गॉठ तो जो इंडिया के अंदर है 148.8 तो इंडिया की अगर रेंक की बात निडिया की रहें का कौण सी अज़ेगे इसके डिए इस बार का पेपर हुआ था उसमें 2021 पूछा गया था अजो रहें पर पूछा गया था इसमें कॉछा कि तोटल जो गोड़ पूपलिशन था सुछ करें ठीक है कैमल की बात करें कि इंडियकन टोटल केमल है टू पॉइंट फाइव मिलियन है ठीक है और आगर रैंक की बात करें टैंथ रैंक है और इसमें सबसे ज़्यादा डिक्रीजमेंट अवला को फॉर्टी फॉर्टी परसंट थर्टी सेवन की आसपास इसके अंदर का डिक्रीज हुए कैमल की पॉपॉलेशन बहुत जादा कम वह यह कंपेटों पिछले जो भी था ना अब अपने पिक की बात करें पिक कितने है नाइन पॉइंट जीरो सिक्स मिलिया तो यह अग बात आ जाते है यह तो टोटल एनिमल्स ना आप अपने पॉल्ट्री की बात क पॉल्ट्री पॉपॉलेशन कितनी है एट मिलियन ना आट सो एकामन पॉइंट एट मिलियन और इंडिया की जो रंक है वह फिट रेंग इसकंदा है अग्या अट प्रडॉक्शन में थार्ड है बट पॉल्ट्री पॉपॉपॉलेशन नहीं कितनी नंबर वो बढ़्ट ठीड़ ऑना टीज करें गना है यह. है है कि इसके बाद अपने बात करते हैं कि प्रडक्ष्न प्रोडेक्ट क्या है जिसे देख प्रोडेक्ट की बात करें एक तो मिल्क सबसे एपोर्टन जिसको इप और गोल यह मैं क्या होते हैं मिल्क प्रॉट्ट्स प्रॉट्स प्रॉट्स के लिए एग प्रॉट्स के लिए हाना बर्स को पा लेंगे तो एग के लिए पाले जाते हैं कि अधिया के अधर मिल्क पड़क्शन इंडिया से पहले अगर वर्ल्ड का देखें तो वर्ल्ड का मिल्क पड़क्शन है मिल्यान टन यह किसका है वर्ल्ड का पूरे वाल्ड का अब इंडिया का बात करें तो अधिया का 187.75 million 10 इंडिया वर्ल्ड का 22 परसेंट इंडिया वर्ल्ड का 22 परसेंट मिल्क प्रड़क्शन करता है अगर अपने बात करें कि इंडिया पूरे वर्लड का कितना परसेंट 22 परसेंट करता है इंडिया का रैंक देखें तो इंडिया की रैंक कोंसी यह मिल्क प्रड़क्शन में सबसे ज़्यादा है 89 परसेंट याद रखना यह वर्ल्ड की बात है यहां सी परूप प्रन्तु इंडिया में देखें मिल्क प्रक्षन में सबसे यादा जोगदान किसका होता है वह फैलो का होता है वो कितना है 50 से 55 परसेंट और काउ की बात करें तो काउ का 43 से लेके 45 परसेंट ठीक है बागे ग मिल्क प्रदक्षन में देखें तो मिल्क प्रटक्षन इन इंडिया में मिल्क प्रडच्शन में कहा कौन क्या बहस्ट इंडिया के अंदर देखें क्या तो सफसे ज्यादा कर रहा है यूपन धジャ pumpkinğan плохी पर उसके बाद कौन आ जाता है राजस्थान यह कौन सी रहेंगा सेकेंड यूपी 30.51 मिलियन टन मिल्क परड़क्शन करता है चपकी राजस्तान 23.67 million ton milk production गलता है तोटल ठीक है अब यह क्या करता है तोटल का 16% milk production मिलता है इंडिया के टॉटल मिलक का 16% कोन कर रहा है U.P. और इंडिया के टॉटल मिलक का 12% कोन कर रहा है राजस्तान कर ठीक है इंडिया की टोटल का 23.67 राजस्तान कितना कर रहा है बारा परसंट कर ठीक है और राजस्तान में अगर हाइस्ट मिल्क प्रोडुक्शन वाला कुछ टेट है सुझी डिस्टिक है राजस्तान में तो है जैपूर कर जैपूर के अगर अच्छा मिल्क प्रोडुक्शन डिस्टिक है इंदा राजस्तान की बात करें तो अब अपने बढ़तें एक ICMR की बात मिल्क प्रोडुक्शन में इंडिया क्या अच्छा है आई सी एम आर यानि इसको बोलते हैं इंडियन कांसिल और मेडिकल कांसिल और मेडिकल रिसर्च ठीक है इसका काम होता है कि यह रिकमेंडिशन करता है कि एक बंदे को डेली कितना मिल्क चाहिए इसके अंसार मिल्क की जो रिकमेंडिशन है पर कैपिटा जैनि एक बंदे को डेली कितना मिल्क चाहिए वह हैं टू एटी से थिरी हंड्रड ग्राम पर डे पर पर स्वन यहां आपके कहीं जैका कैपिटा बाड़ में लिखा वह सारे चीज़ को डिनोट करता है ठीक है अब अपने बात करेंदे यह तो आई सी आर्मनि मिल्क है दिया कि इतना मिल्क ते एक स्वस्थ रहने के लिए एक बंदी को जिरूरी है ठीक है बट इंडिया के अंदर क्या हो रहा है कि कि अवैलबल कितना हो रहा है इंडिया के अंदर अवेलबल कितना अवेलबल कितना है इंडिया तो 394 ग्रांट की रिकमेंट्टिशन से क्या है इंडिया के अंदर जादा मिल्क पडूक्शन यह श्राक्री आजीए पोजीशन में अब स्टेट देखें कि कुछ ऑसाह जो हाइएस्ट송 मिल्क कौन सा स्टेट है जो हाइयर मिल्क अवैलेबल करवाता है सबसे ज्यादा ठीक है वह करवाता है 1000 eleger को लेखेन नोसी ग्रांव को करता है पंजाब तो पंजाब का जो है अपने बोल सकते हैं सबसे ज़्यादा पर बंदे को सबसे दूदा भी एट परजेंट का पें मिल रहा है पंजाब में मिल रहा है ठीक है और सेकीन्ड अपने बात करेंगे सेकिंड कौन है को सेखेंड आता ही राजस्तान तो राजस्तान कितना देरस भार आठ्ट-सू सत्र ग्रावग पर डे पर परशन कि प 밝ंशेंज कितना न कुसा ह। किंटना तक रिया हैं कितना इंडिया की करते हैं एक सो असी एग पर ये एक दिन में नहीं खाने हुए ना पर ये पर पर सब्सक्राइग एक साल के अंदर कितने अंदे अधिक्तम खाने है तो एक सी अंडे खाने तो अगर अपने कि अवेलेबिलेटी देखें भी कितना भारत प्रवाइड करा रहा तो 90 से एक सो फाइब एक पर यह ठीक है और अगर अपने यह तो इस रूरल के अपने अर्बन की बात करते हैं कि 75 अपने अपने रूरल यानि ग्रामेड अरियम में बात करें तो बिलकुली कमा और फिर भी शेयर के अंदर वेड़ेटी ठीक है नाइंटी एक है पर इसके कंपरीजिन में तो फोच आता कम है बकित जो अंदर परदेश आ जाता है अब अपने एक प्रड़क्शन की बात करें तो एक जो प्रोड़क्शन है कि who कितना है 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 92.2 billion और यह क्या है जिसमय में हाइस है प्रोडॉक्शन वाला स्टेट का नाम के हैं अंदर प्रदेश अंदर प्रदेश क्या करता है सबसे यादे अंडे उत्पादित करने वाला स्टेट और बूल गूल इंडिया पर्डूज कर रहा हैं कि 40.5 मिलियन टप इसमें हाइस्ट गूल पर्डूजिंग कौन करेगा हाइस्ट वूल पर्डूजिंग कर रहा है राजस्तान राजस्तान सबसे यदा वूल पर्डूज करता है 8 ठीक है और अपने देखें तो मीट की बात करते हैं कि अभी का अब लीट सेवन पॉंट सेवन जीरो मीलियन टन परड़क्शन हो रहे है है अभी मीड का हां और अपने बात करें फिश कितनी होरी 12.6 मिलियन टन फिश क्या होएं बट्रेशन हो रहे हैं तो यह था अटीए का आइनिमल से रिलेटलाइट लाइसटोक से रिलेट कि कितनी पॉपूलेशन नि अंदर कितना वूल एग और मीट का पूड़कषन और इंडिया की कौन-कौन सी रंक है इसमें देखो भी फिश पॉड़कशन में इंडिया की सेंड्रेंग कर रहतुत कि तो यह सारा मतलब प्रवाइड करा रहा है जितना रेक्मेंडेशन है उसके रिकार्डिंग देखें तो ठीक है भी थैंक यू मिलते हैं लाइट जरुक सुनूँ